अनुष्ठान करने वाले सभी साधक कुछ थोड़ी सी बातों का ध्यान अवश्य रखें। एक स्थान पर जप हो, एक समय पर जप हो। सुबह शाम करना चाहें, अधिक है सुबह दोपहर शाम करना चाहें, तीन बार करें। स्थान एक रहे। बहुत विवशता हो, बहुत विवशता हो तो स्थान और समय बदलें, अन्यथा नहीं बदलें। जहाँ तक संभव हो पूर्व विमुख होकर के जप करें। नहीं संभव हो तो कौन सी दिशा है जिसमें वो नहीं है। सूर्य अस्त का समय आराम से इंटरनेट पर पता लग जाता है। मान लीजिए सूर्यास्त का समय छह बजे है, मान लीजिए उदाहरण, तो पूरा जप जो भी उस दिन का जप है वो सात बजे तक पूरा हो जाना चाहिए। एक घंटा उपरांत, सूर्यास्त से एक घंटा उपरांत तक ही जप करना, उसके बाद नहीं करना। किसी कारणवश जप आज नहीं पूरा हो पाया किसी एक दिन का, तो उसे बांट करके आने वाले बाकी दिनों में कर लें। आज की 21 माला नहीं हुई तो आने वाले दिन शेष अभी पांच हैं, तो चार चार करके बांट लें, अंतिम दिन पांच करके, माने 21 पूरी करनी है, बांट लें। या अगले दिन चाहें तो पूरा जब भी पूरा अगला दिन कर सकते हैं, दुगना जप कर लें। क्षमता देखें अपनी, समय देखें अपना। भोजन की दृष्टि से एक समय का साधारण भोजन बिना लहसुन प्याज के, एक समय का भोजन उपवास ही होता है। और रही बात कुछ फल इत्यादि दूध की, निश्चित रूप से उसको आधार बनाने के लिए ले सकते हैं, लेना भी चाहिए। तो एक समय का सामान्य भोजन, दाल सब्जी रोटी सहित, वो उपवास है। अन्न इत्यादि का त्याग संभव हो, सहज हो तो करें, अन्यथा नहीं करें।
मेरा प्रचलन यूं तो 12 महीने 365 दिन, 65 नहीं कहूंगा तो 5-7 दिन कम कर दो, बच्चों के साथ कभी जाना हो, अन्यथा वर्ष भर मेरा तो अभ्यास एक समय भोजन का ही है। पर आवश्यक नहीं कि जो मैं करता हूं वो सभी करें, ना, कोई आवश्यक। अनुष्ठान के दिनों में एक समय का भोजन सामान्य पर्याप्त है। मैं यही करता हूं, मैं कुछ उसमें विशेष कुछ नहीं करता। जो घर में बना है वो एक समय जैसा रोज लेता हूं वैसे ही अनुष्ठान के दिनों में लेता हूं। तो ये मूल कुछ बातें हैं जिनका ध्यान रखना है। किसी कारणवश कोई ऐसा व्यवधान आ गया जिस पर बस नहीं है, सूतक इत्यादि, सूतक पातक छोड़ करके, जन्म मरण छोड़कर, कोई कारण ऐसा आ गया कि जाप पूरा नहीं हो पाया 9 दिन में, कोई बात नहीं, आने वाले 9 दिन के उपरांत, नवरात्रि उपरांत उसको 2-3 दिन में पूरा कर लीजिए। पर संकल्प लिया वह पूर्ण करना है। सूतक पातक आ गया जिस पर आपका बस नहीं है तो उसको छोड़िए, इसका अर्थ वो फिर बाद में देखेंगे। अभी ये छोटी-छोटी बातें हैं। और मैंने अनुष्ठान से पूर्व मनस्थिति निर्माण कैसे, इस सीरीज में लगभग 8-9 वीडियो हैं छोटी-छोटी, उनके लिंक भी लगभग सभी साधकों को भेज दिए हैं। आज मैं और भी सबको भेज दूंगा, जो अनुष्ठान नहीं भी कर रहे हैं उनको भी भेज देंगे, जिससे सब लोग एक बार देख लें। और आज सुबह ही मैं जल्दी भेज दूंगा, जिससे सब लोग अनुष्ठान करने वाले और ना करने वाले। अनुष्ठान करते समय बस इतना ध्यान, आसन, पवित्र आसन पर बैठ करके उपासना स्थली पर दीपक जलाना है। अगरबत्ती जलाना आवश्यक नहीं है, चूंकि किसी को धुएं से अगर कुछ समस्या है तो ना जलाएं। बैठ करके और अपनी माला सहित, माला सहित अथवा माला बिना, बिना माला फिर समय से ध्यान करना है, टाइम के हिसाब से। गिनती में एक, एक, एक घंटे में या आधे घंटे में या कितनी देर में एक माला करता हूं तो अनुमान लग जाएगा, समय से करना है। बैठे, बैठ करके थोड़ा सा जल लिया बाएं हाथ में, दाहिने हाथ से ढका, मंत्र आता है ठीक, नहीं आता तो छिड़क लिया। मैं मंत्र भी भेज दूंगा। 3 बार आचमन करना है, जैसे युग शक्ति में करते थे, ईश्वर की 3 शक्तियां। बाएं हाथ में जल लेके शिखा को स्पर्श करना है। मंत्र मैं भेज दूंगा, पर मंत्र के साथ बंधे मत रहना, नहीं भी बोला जाए तो कोई आवश्यक नहीं है। बस यहां से हमारा आदान प्रदान विचारों को होता है, ये जागृत हो जाए। इंद्रियों से लीला चलती है, इसलिए बाएं हाथ में जल लेके इंद्रियों को छू लिया एक बार, मंत्र में भेज दूंगा। गुरु तत्व का आवाहन करना, gayatri तत्व का आवाहन करना मां का, और अपना जप आरंभ कर देना। जल साथ में रख लेना, जिसमें अगर चाहो छोटे पात्र हो तो दो रख लो, एक अर्घ देने के लिए सूर्य को, घर में छींटा देने के लिए और बाद में चरणामृत स्वरूप पीने के लिए भी। पर इसमें बहुत मत उलझना, जितना संभव उतना करते चले जाना, ठीक है ना। बस करना, संकल्प लेना। बहुत साधकों ने लिख के भेजा है, जिन्हें अभी नहीं लिखा और करना चाहते हैं वो संकल्प जल्दी लें। दो अप्रैल में ज्यादा दिन नहीं है, मन और शरीर को तैयार करना है। आज उनतीस हो गई, उनतीस, तीस, इकतीस, एक, चार दिन बचे। चार दिन में शरीर और मन, शरीर, मन और आसपास के लोग सबको तैयार कर दो। तो शरीर, मन और आसपास के लोग तैयार होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने सारा विवरण सूक्ष्म रूप में दे दिया है, इसकी रिकॉर्डिंग की क्लिप भी मैं सुबह भेज दूंगा, पर वो जो अनुष्ठान हेतु मनस्थिति निर्माण कैसे सीरीज है वो अवश्य देख लेना, उससे बड़ी सहायता मिलेगी। ठीक है, आज के लिए इतना ही।